हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी शेयर करेंगे जिसे आप ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कभी भी बना सकते हैं और वो भी सिर्फ एक चम्मच तेल में। हेल्थी होने के साथ साथ टेस्टी भी बहुत है और अगर आप ज़्यादा देर तक रसोई में खड़ा होना नहीं चाहते तो फटाफट से इस नाश्ते को बनाइए और बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए। आपके घर में ये सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा क्योंकि इसे हमने ढेर सारी सब्जियों के साथ बनाया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आधा कप हम सूजी लेंगे। तो यहाँ पर हमने बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपकी सूजी मोटी हो तो एक बार मिक्सी के जार में आप इसे चला लीजिएगा। और जितनी सूजी ली है उतना ही हमने बेसन लिया है, आधा कप ही हमने बेसन लिया है। दोनों को अच्छे से पहले हम मिक्स कर लेते हैं। बेसन में जो गांठ हो ना उसे चम्मच से हम ख़त्म करते जाएंगे। तो ये देखिए इनको अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है और अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो जिस कप से हमने सूजी और बेसन लिया था उसी कप से एक कप हमने पानी लिया है। तो एक साथ सारा पानी नहीं डालेंगे, पहले आधा पानी हम डालेंगे और अच्छे से इन्हें मिक्स करेंगे। तो एक साथ अगर आप पानी डाल देंगे ना तो बेसन में बहुत सारी गुठलियाँ पड़ जाएंगी जिन्हें निकालना मुश्किल हो जाएगा। तो पहले आधा कप पानी डालकर अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। तो ये देखिए एक स्मूथ सा बैटर बनकर तैयार हो गया और इसमें कोई भी गुठली नहीं है। तो बाकी का पानी भी इसमें हम डाल देते हैं और वापस से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसमें हमने सूजी डाली है तो इसको 10 मिनट के लिए हम रेस्ट पर रखेंगे जिससे सूजी अच्छे से फूल जाएगी। तो ये देखिए सूजी बेसन का बैटर बनकर तैयार है। अब इसे 10 मिनट के लिए हम रख देते हैं। तब तक हम नाश्ते की दूसरी तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर मीडियम साइज़ का एक कच्चा आलू लिया है। आलू को छीलकर हमने पानी में डाल दिया था जिससे ये काला ना पड़े। अब जो मीडियम वाले छेद होते हैं उस तरफ से इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। आप इसे बड़े वाले छेदों की तरफ से कद्दूकस मत करिएगा क्योंकि हम जो नाश्ता बना रहे हैं वो इंस्टेंट नाश्ता बना रहे हैं। आप चाहें तो इसे छोटे वाले ग्रेटर से भी ग्रेट कर सकते हैं। तो ये देखिए इसी तरह से पूरे आलू को पहले हम ग्रेट कर लेंगे। तो ये देखिए आलू को हमने ग्रेट कर लिया है। अब इसे दो से तीन बार अच्छे से धुल लेंगे जिससे इसमें जो भी स्टार्च होगा वो निकल जाएगा। तो इसे हमने धुलकर एक स्ट्रेनर पर निकाल दिया है जिससे इसका सारा पानी निकल जाएगा। तो इसे अभी हम इसी तरह से छोड़ देते हैं और सूजी और बेसन के बैटर को देख लेते हैं। उसे रखे भी दस मिनट हो गए हैं। तो ये देखिए सूजी फूल गई है और ये देखिए बैटर हम जो है ना थोड़ा सा हमारा गाढ़ा हो गया है। तो अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो इसमें एक छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे और आधी चम्मच इसमें हम सौंफ डाल देंगे। बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, ज़रूर डालिएगा। एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, कलर के लिए चौथाई चम्मच हल्दी और चौथाई चम्मच इसमें हमने काली मिर्च पाउडर डाला है। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो बहुत कम मसालों में आज इस नाश्ते को हम बनाएंगे, फिर भी ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो ये देखिए, इनको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें कुछ सब्जियां डालेंगे। तो पहले इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देते हैं, आधा इंच अदरक का टुकड़ा जिसे हमने ग्रेट कर लिया है डाल देंगे। अब कुछ सब्जियां डालेंगे। तो दो चम्मच शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, दो ही चम्मच टमाटर है जिसके बीज हमने निकाल लिए हैं, इसको भी बारीक काटा है, इसको डाल देते हैं। एक छोटी गाजर ग्रेट करके डाल देते हैं और जो आलू हमने स्टेनर पर रखा था ना, उसको भी डाल देंगे। साथ में कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं, थोड़ा सा नमक डाल देते हैं और सभी सब्जियों को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। आज इस नाश्ते में हमने प्याज नहीं डाला है। अगर आप प्याज खाते हो ना तो बारीक काट कर दो चम्मच प्याज भी आप इस नाश्ते में मिक्स कर सकते हैं। और भी कोई सब्जी डालना चाहें तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं, पर सावन चल रहे हैं तो आज बिना प्याज के ही हम नाश्ता बनाएंगे। तो ये देखिए, अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है और इसका हमने गाढ़ा ही बैटर रखा है। ये देखिए, तो ऐसा ही गाढ़ा बैटर हमें नाश्ते के लिए चाहिए। तो आप सूजी और बेसन का बैटर बनाकर पहले से फ्रिज में रख सकते हैं और सब्जियां उसी समय डालिएगा जब आप नाश्ता बनाएं, क्योंकि सब्जियां जो होती हैं ना पानी छोड़ देती हैं। अब नाश्ता हमारा फूला फूला बने तो इसके लिए हम चौथाई चम्मच खाने वाला सोडा डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इससे हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा soft और फूला फूला बनेगा। तो अब इस बैटर को रखेंगे नहीं, तुरंत ही हम इसका नाश्ता बनाएंगे। और अगर आप नाश्ते में इनो और सोडा नहीं डालना चाहते तो बिना इनो सोडा के भी आप इसे बना सकते हैं। बस नाश्ता थोड़ा सा कम फूलेगा पर टेस्ट में कोई कमी नहीं आएगी। तो आज जो नाश्ता बना रहे हैं हम तड़का पैन में बना रहे हैं। तो इसमें एक चम्मच हम तेल डाल देते हैं और तेल को पूरे पैन पर अच्छे से फैला देते हैं। अब थोड़ा सा इस पर सफ़ेद वाला तिल डाल देंगे और एक चम्मच भरकर बैटर हम पैन में डाल देते हैं। ये देखिए इस तरह से। तो इसे ज़्यादा फैलाएंगे नहीं, थोड़ा सा इसे मोटा ही रखेंगे और गैस की फ्लेम लो से मीडियम कर देंगे और एक से डेढ़ मिनट के लिए इसे हम सिकने देंगे। तो तकरीबन डेढ़ मिनट हो गए और ये देखिए हल्का सा ये ड्राई होने लगा है। तो अब थोड़ा सा तेल डाल देते हैं और ये देखिए जो हमारा नाश्ता है बिल्कुल भी पैन में चिपका नहीं है। तो चलिए अब धीरे से इसे हम पलट देते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से ये उठ गया और ये देखिए कितना बढ़िया नाश्ते पे कलर आया है। तो दूसरी साइड से इसे हम ढकेंगे नहीं, बस एक मिनट के लिए इसे चारों साइड से दबाते हुए सेंक लेंगे जिससे ये कच्चा ना रहे।
आप इस नाश्ते को बड़े वाले पैन या तवे पर भी बना सकते हैं। तो ये पलट कर दिखाते हैं हम आपको एक बार। ये देखिए, दूसरी साइड से भी नाश्ता बहुत अच्छे से हमारा सिक चुका है। तो एक नाश्ता बनने में आपको तीन से चार मिनट का समय लगेगा। तो ये नाश्ता बनकर हमारा तैयार हो गया। तो चलिए इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं और बाकी का नाश्ता भी बिल्कुल इसी तरह से बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया और आज इसे हमने टमाटो केचप के साथ सर्व किया है। आप इसे ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में कभी भी बना सकते हैं। ये देखिए, देखने में भी कितना बढ़िया हमारा नाश्ता लग रहा है और बहुत ही ज़्यादा ये soft और फूला फूला बना है। बच्चों को लंच बॉक्स में भी आप ये दे सकते हैं। अगर आपके बच्चे सब्जी नहीं खाते तो आप इस तरह से उन्हें भरपूर सब्जियां खिला सकते हैं। सिर्फ एक चम्मच तेल में ये बनकर तैयार भी हो जाता है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो कैसी लगी आपको आज की हमारी ये हेल्थी मज़ेदार से नाश्ते की रेसिपी, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और यदि आपको हमारी ये रेसिपी ज़रा भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ उसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.